आपकी क्लोजिंग हो चुकी है, क्लोजिंग के बाद फ़िल्टर वॉश करना है तो उसको आपको मैनुअली तरीके से बताते हैं प्रैक्टिकली कि किस प्रकार से हम फ़िल्टर को वॉश करते हैं। हमें फ़िल्टर को लेकर आना है। सबसे पहले ये कपलिंग को, जो यहाँ पे प्रेशर पाइप होता है, प्रेशर पाइप को इस दोनों में कपलिंग फंसा देना है। इस प्रकार से दोनों तरफ कपलिंग लगा देना है। इसके बाद एक तरफ से इनलेट या आउटलेट कोई सा भी खोलकर इसमें एक लाइन लगा देना है, जिससे भी इसमें भी आपका आरओ का पानी प्रेशर होता है वो पड़ेगा। इसके बाद ये सारे क्लैम्प्स इसको खोल देना है कि जिससे जो ब्लड दिख रहा है वो वो क्लॉट है, जो सारा क्लॉट बाहर निकल जाए और पानी के सहारे इसमें निकल के बाहर, जिससे भी आपका जो प्रेशर के द्वारा जो क्लॉट है सारे क्लॉट्स निकल जाएंगे। और आगे क्या होते हैं, सारे जो क्लैम्प्स है उनको खोल खोल के उसमें से क्लॉट निकालना है, जिससे कि किसी प्रकार के क्लॉट ना फंसा रहे। इस प्रकार से आपको थोड़ी देर के लिए दो से तीन मिनट ऐसी लगा के रखना है। इसके बाद आपको क्लैम्प बंद करना है। इसके बाद आपको ये ऊपर का कैप खोलना है। इस कैप में दिख रहा है वो बहुत सारा क्लॉट फंसा हुआ है। फिर प्रेशर नीचे से लगाना है पानी का, जिससे कि हाई प्रेशर लगाएंगे, जिससे कि आपको ये क्लॉट निकलता हुआ दिख रहा होगा। इसकी अच्छी तरह से क्लीन कर देना है इसको कि इस पर किसी भी प्रकार का ब्लड का स्पॉट ना रहे और किसी भी प्रकार का इसमें कोई दिक्कत ना हो। इस प्रकार क्लीन दिख रहा है आपको, क्लीन हो चुका है पूरा कैप और ओ रिंग आपकी क्लीन हो जाना चाहिए। वो आपकी जो मेम्ब्रेन पूरे क्लीन होने के बाद आपको फॉर्मेलिन भर के या रेना क्लीन भर के इसमें स्टोर करके रख देना है। इस प्रकार से मशीन से निकालने के बाद ये फिल्टर आपको इस प्रकार से दिखाई दे रहा होगा। इसको जब हीटर खोल, जो ढक्कन है ऊपर का गोल वाला, वो खोलते हैं, इस प्रकार से दिखाई देता है। जो क्लॉट जमा हुआ है, जो आपका ब्लड में बॉडी में से जो वेस्ट निकलता है, वो इस प्रकार इससे जो मेम्ब्रेन्स होती हैं, आपको इस पर ये मेम्ब्रेन दिख रही हैं, इस मेम्ब्रेन में आपका क्लॉट फंस जाते हैं। तो इस प्रकार से जो क्लॉट दिख रहे होंगे आपको, ये क्लॉट फंस जाते हैं। तो इन क्लॉट को हमें वॉश करके हमें इस क्लॉट को बाहर निकालना होता है, जो आपको हाई प्रेशर से आपको बाहर निकालते हैं। जो आर ओ आर ओ पानी होता है उसके द्वारा इस क्लॉट्स को बाहर निकाला जाता है और अच्छी तरह से क्लीन करके इस प्रकार से जो है आपके पूरे क्लॉट्स को बाहर निकाला इस प्रकार दिखाई दे रहा होगा, इस प्रकार क्लियर करा जाता है। इसमें दो प्रोसेस होती हैं, एक होता है मैनुअल प्रोसेस, एक होती है ऑटोमेटिक प्रोसेस। इसमें ये दिख रहा है ऑटोमेटिक मशीन होती है। इसमें क्या होता है, आपको जो फिल्टर होता है, फिल्टर इस जो सॉकेट है इसमें फिल्टर लगाना होता है। फिल्टर लगाने के बाद तो इसमें दो लाइन होती है, एक होती है इनलेट वाली, एक होती है आउटलेट। आपको दिख रहा है वो ये आपके जो मशीन कपलिंग होती है, दोनों को कपलिंग को फंसाना होता है। इसी मशीन के द्वारा ही आपका जो फिल्टर होता है वो क्लीन हो जाता है और वॉश होने के बाद ही इसी में आपको रेना क्लीन होता है, वो इसी के द्वारा फिल्टर में फिल हो जाता है। इसी की पूरी फ्रिक्वेंसी पता चल जाती है कि आपके यूज लायक है कि नहीं है। और इसमें ही सोडियम हाइपोक्लोराइड भी इसमें फिल हो जाता है, हाइड्रोजन परऑक्साइड से के द्वारा क्लीन होता है। और फिर लास्ट में क्या होता है, आपका वो जो फॉर्मेल्डिहाइड है वो इसी में ही फिल हो जाता है ऑटोमेटिक मशीन ओनली अपन को इसमें कैप होते हैं, इसमें निकाल के इसमें कैप लगाना होता है। फिर दूसरी प्रोसेस होती है आपकी एक मैनुअल प्रोसेस। ये आपकी मैनुअल प्रोसेस दिख रही होगी, ये ऑटोमेटेड होती है, ये मैनुअल प्रोसेस होती है। ये मैनुअल प्रोसेस को इसमें सब क्या होता है आपके हैंड के द्वारा ही करना होता है। तो इससे पहले आपको जो वीडियो में स्टार्टिंग में दिखाया गया है किस प्रकार से आपको हैंड के द्वारा इसको मैनुअल प्रोसेस के द्वारा लगाया जाता है। फ्लश होने के बाद आपको जो फिल्टर होता है, जो हमारा आरओ फिल्टर फिल्टर होता है, उसमें क्या होता है आपको पूरा चेक कर लेना होता है कि हमारा जो ब्लड इनलेट होता है वो क्लीन होना चाहिए, किसी प्रकार का ब्लड नहीं लगा होना चाहिए। ब्लड आउटलेट को भी चेक कर लेना चाहिए कि किसी प्रकार का ब्लड का कोई स्पॉट ना रह जाए और क्लीन हो जाए। फिर इसको आपको जो होता है फाइबर मेम्ब्रेन होती है उनको भी चेक कर लेना चाहिए कि ब्लड का कोई क्लॉट तो नहीं फंसा है। फिर ट्यूब ये आपका जो हीटर है उसको भी उसमें ओ रिंग होती है एक, इसको ओ रिंग को भी चेक कर लेना चाहिए कि इसमें ओ रिंग है कि नहीं है। और ओ रिंग नहीं लगी होगी तो नेक्स्ट टाइम जो आप इसको फिल्टर का यूज़ करेंगे तो यहाँ से ब्लड लीक होने लगेगा, इसलिए ओ रिंग को भी चेक कर लेना चाहिए कि ओ रिंग लगी है कि नहीं। फिर इसको हीटर को भी चेक कर लो कि इसमें लगा है कि नहीं। फिर सॉल्यूशन जो होता है आउटलेट होता है, इसमें ये आउटलेट दिख रहा है, इसमें भी आप एक कैप लगा देते हैं और उसमें फॉर्मेलिन भरने रेना क्लीन भरने के बाद क्या होता है इसमें एक कैप लगा देते हैं। उनको भी अच्छे सही से लगा के रखना चाहिए जिससे कि आपकी जो रेना क्लीन है वो निकले नहीं। इसमें भी इसी प्रकार से दोनों पे कैप लगा दिया जाता है और फाइब्रस को सबसे अच्छा चेक कर लिया जाता है कि हाँ ये डैमेज तो नहीं है किसी प्रकार से, ये आपकी वॉश करते समय डैमेज तो नहीं है, उसको भी अच्छे से चेक करने के बाद ही इसको आपको सॉल्यूशन रख कर ही स्टोर करके और नेमिंग जो पेशेंट जिस पेशेंट का आपकी जो फिल्टर होता है उसका नेम चिट लगा कर ही इसको रखना चाहिए, आपका रीयूज़ होता है। और इसके बाद जब नेक्स्ट टाइम पेशेंट आएगा तो उसके लिए यह क्या होता है रीयूज हो जाएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें।